Hello friends, welcome to Mantra. आज हम आपको बता रहे हैं UP TET में online form किस प्रकार भरते हैं। अब यहाँ Registration फॉर्म, राइट क्लिक करें, ओपन न्यू टैब में क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसका एक नया टैब यहाँ पर ओपन हो जाएगा इस तरीके से। ये आपका online registration फॉर्म का प्रारूप है। जो जो इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट ने मांगी है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर क्या-क्या देनी होगी फॉर्म भरते समय सारी दी गई है। सबसे अच्छा फॉर्म भरने का तरीका यह है कि आप इस फॉर्म को सबसे पहले डाउनलोड कर लें और सिस्टम में सेव कर लें, या इसका प्रिंट लेकर पहले हार्ड पेपर पे इसको फिल कर लें, जिससे क्या होगा, जब आप फॉर्म फिल कर रहे होंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन को जुटाने की आवश्यकता नहीं होगी और आपके हार्ड पेपर पे ही सारी इन्फॉर्मेशन लिखने के बाद आप इसको भर पाएंगे ऑनलाइन करते समय। तो हम तो आपको ये सलाह देंगे, यहाँ पर आप सबसे पहले इस जो Registration फॉर्म का प्रारूप है इसको आप प्रिंट कर लें और उसको पहले आप पेन से इसको भर लें। उसके बाद online registration ले जाएंगे तो आपकी प्रॉब्लम कुछ कम आएगी, क्योंकि ऑनलाइन फॉर्म भरते समय कई सारी गलतियां हो जाती हैं। तो इसलिए इसको प्रिंट कर लें। प्रिंट करने के बाद ही आप इसको online registration के लिए जाएं, ये बेहतर ऑप्शन होता है। इसमें सारी डिटेल रहती है, आपको क्या-क्या आवश्यकता पड़ती है फॉर्म भरते समय। खास बात इसमें यह है कि अंग्रेजी भाषा के कैपिटल लेटर में ही सारा फॉर्म फिल करना होता है। माता का नाम, पिता का नाम, गृह जनपद का पता, जिस जनपद से आप निवास करते हैं और, और कहाँ पर इस समय निवास कर रहे हैं, तो अलग-अलग दोनों जगहों का लोकेशन आप दे सकते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर, यदि विवाहित महिला है तो उसके पति का नाम, जन्म तिथि आदि आपको देना है जो स्कूल के प्रमाण पत्र के अनुसार। आप लिंग पुरुष हैं या महिला हैं, वर्ग में पिछड़ा वर्ग हैं, जनरल वर्ग हैं, यदि आप विकलांग हैं तो उससे संबंधित जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है। भाषा कौन सी लेनी है, हिंदी, द्वितीय भाषा हिंदी तो आपको रखनी ही है, और द्वितीय भाषा कौन सी लेनी है इसके बारे में भी आपको वहाँ पर Registration भरते समय आपको जानकारी मिलेगी। यहाँ पर आपको वो सारी। इसके अलावा नीचे आपको शैक्षणिक योग्यता से संबंधित कई सारे कॉलम से संबंधित सारणी है। यहाँ पर आपको हाई स्कूल, इंटरमीडिएट, स्नातक, परास्नातक आदि से संबंधित इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल करनी होती है। तो सबसे पहले इन सारी सूचनाओं को फॉर्म भरने से पहले आप अपने पास एकत्रित कर लें, जिससे कि आप आसानीपूर्वक फॉर्म फिल कर पाएँ। इसके अतिरिक्त 19 नंबर देखें, यहाँ पर फोटो पहचान पत्र का प्रकार। यहाँ पर आप जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो यहाँ पर कई सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेंगी। आपके पास पासपोर्ट रखना, पासपोर्ट है, पैन कार्ड है, बैंक के पासबुक है, कौन सी आप फोटो पहचान पत्र का चुनाव करते हैं और पच-, फोटो पहचान की संख्या क्या है। अपना फ़ोटो अपलोड करें। यहाँ पर ब्राउज पे क्लिक करके अपने फ़ोटो को अपलोड करना होता है।
इसके अलावा यहाँ पर टिक करेंगे, यहाँ पर कोड आएगा, याद यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको फॉर्म भरते समय मिलेंगी, इसको आप फिल करेंगे। और इसमें आगे देखिए कई सारी इन्फॉर्मेशन और दी गई हैं कि किस फॉर्म के लिए क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए इस फॉर्म को फिल करने के लिए। प्रशिक्षण की योग्यता क्या है, प्रशिक्षण की योग्यता बीटीसी होनी चाहिए, डीएड विशेष शिक्षा, बीएड विशेष शिक्षा, बीटीसी दो वर्षीय बीटीसी उर्दू विशेष प्रशिक्षण, डिप्लोमा इन टीचिंग उपाधिकरण, मोअल्लिम, बीएलएड, चार वर्षीय बीएड, चार वर्षीय बीएस सीएड, बीएड शिक्षा शास्त्र में स्नातक आदि को आप यहाँ पर योग्य हैं तो आप इसमें अपने आप को अपेयर करने के लिए Registration कर सकते हैं। या यहाँ पर फोटो पहचान पत्र में क्या-क्या यूज कर सकते हैं आप, voter ID card, bank passbook, driving licence, PAN card, passport और आधार कार्ड इत्यादि को आप एज ए पहचान पत्र के रूप में यूज कर सकते हैं। ये सारी इन्फॉर्मेशन यदि आपने पढ़ लिया है या अपने पास कलेक्ट करके रख लिया है तो फॉर्म भरते समय आपको आसानी होगी। अब इसको आप चाहें तो प्रिंट कर लें या राइट क्लिक करके इसको आप अपने सिस्टम में सेव भी कर सकते हैं। You are watching Mantra Tutorials. Subscribe our YouTube channel for new updates. Thank you for watching.